Hello.
आप देख सकते हो, आपने माइक प्रोग्राम में अगर ज़्यादा वाट के स्पीकर लगा रखे हैं तो वो दूर से उसकी फ्रिक्वेंसी को कैचिंग करेगा और सीटी मारेगा आवाज़ खोलते हुए। तो hi friends, welcome to my YouTube channel DjDk Star official. और पिछला वीडियो मैंने जो बनाया था आप लोगों ने बहुत पसंद किया माइक के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको इस खास जानकारी दूंगा जो आप नहीं जानते हो, जो नए ऑपरेटर हैं वो नहीं जानते हैं। और पिछली वीडियो में भाई ने कमेंट किया था, दो चार भाई ऐसे थे उन्होंने कमेंट किया था, भाई आपने जो सेटिंग की है मैंने वैसी ही सेटिंग की है, फिर भी मेरा मतलब सीटी मारता है माइक, ठीक है। और आप देख सकते हो ये माइक है,
Hello hello check hello hello.
आप देख सकते हो, आप यहाँ पे देख सकते हो चल रहा है और सीटी नहीं मार सकता। और कुछ लोग कहते हैं कि भाई चलते प्रोग्राम में आप दिखाओ, तो मैं चलते प्रोग्राम में दिखाऊंगा, काम चालू हो गया है और उसमें थोड़ा टाइम लगता है, और मैं चलते प्रोग्राम में आपको दिखाऊंगा कि मतलब कैसे माइक की सेटिंग करते हैं। क्योंकि अभी आप एग्जाम्पल में देख सकते हो, जब इतने पास से जैसे मैं प्रोग्राम करता हूँ तो वहाँ पे तो काफ़ी दूर स्पीकर लगे होंगे, तो वहाँ पे तो सीटी वैसे ही नहीं मारेगा, मैं सेटिंग ही ऐसी करूँगा और आपको बताऊँगा अभी। तो अभी एग्जाम्पल में मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ये पास में है स्पीकर, तो यहाँ पे ज़्यादा अनिवार्य है सीटी मारे तो पास से ना मारे, ठीक है। अगर आपको जो सेटिंग मैं बताऊंगा इस वीडियो में तो आप ध्यान रखना, तो जो सेटिंग मैंने इसमें की है वही सेटिंग आपको बताऊंगा। तो मैंने इतने पास में है ये माइक है ये, और ऐसे दिखा रहा हूँ मैं, और मैं सीटी नहीं मार सकता, ठीक है, और माइक चालू है, ठीक है,
Hello check hello hello.
ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखो क्योंकि पास में सीटी ना मारे। तो जो मैं यहाँ शॉप अभी अभी तो अपनी शॉप में मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे पास में स्पीकर जो भाई मेरे कहते हैं सीटी मारता है। तो एक चीज़ का और ध्यान रखो, आपने माइक प्रोग्राम में अगर ज़्यादा वाट के स्पीकर लगा रखे हैं तो वो दूर से उसकी फ्रिक्वेंसी को कैचिंग करेगा और सीटी मारेगा आवाज़ खोलते हुए। तो आपको कम वाट के स्पीकर आपको यूज करने हैं माइक के प्रोग्राम में। ज़्यादा वाट का स्पीकर यूज करोगे तो उसमें ज़्यादा बेस होती है, तो ठीक है, उसकी आवाज़ महीन ज़्यादा नहीं कर सकते वॉल्यूम से। तो हम माइक के प्रोग्राम में स्पीकर यूज करेंगे वो कम वाट का होना चाहिए। ये ज़्यादा वाट के स्पीकर नहीं है, इसमें 200 वाट का स्पीकर पड़ा हुआ है जो आवाज़ ही आवाज़ देगा, बेस नहीं देगा। बेस देगा तो सीटी मारेगा। अभी इसमें अगर 500 वाट का स्पीकर डाल दिया जाए, मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको बताऊंगा, 500 वाट का अगर स्पीकर इसमें डाल दिया जाए तो दूर से नेक इतनी आवाज़ खोल दी तो उसमें जो बेस की फ्रिक्वेंसी तो वो बहुत तेज़ होती है, उसमें जब करंट जाएगा तो वो उत्पन्न होगी ज़्यादा, तो वो ज़्यादा होगी तो हमारे इसी माइक की रेडिएशन को पकड़ेगी तब सीटी मारेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, जो ज़्यादा वाट के स्पीकर है वो हमेशा आपको सीटी देंगे, हमेशा सीटी मारेंगे आवाज़ खोलोगे तो, क्योंकि उसमें आवाज़ तो है ही नहीं, बेस दी है। है भाई स्पीकर जो आपने लगाया है माइक प्रोग्राम में उसकी आवाज़ की वैल्यू होती है, तो माइक प्रोग्राम में आवाज़ की वैल्यू होती है, ना कि बेस की वैल्यू होती है। बेस की कोई वैल्यू नहीं है, आवाज़ की वैल्यू है। जितनी आवाज़ दे सको माइक प्रोग्राम में, जितनी आवाज़ दे सको, बस प्रोग्राम में कलाकार खुश होना चाहिए, जितनी चाहें उतनी आवाज़ दो, उससे आपकी भी वैल्यू बढ़ती है और जो कलाकार है वो भी खुश हो जाता है। तो आपको आवाज़ देनी है, जितनी आवाज़ दे सको। आपके पास कम वाट के स्पीकर हैं वो ले जाओ प्रोग्राम में, माइक प्रोग्राम में, और आवाज़ दो, जितनी आवाज़ आप दे सकते हो उतनी आवाज़ दो। कोई भी मतलब कलाकार आपको फेल नहीं कर सकता अगर आपके साउंड में आवाज़ बढ़िया है, ठीक है। तो डीजे का काम है, उसमें चाहे कितनी भी बेस लगाओ, कितने भी कैसे भी स्पीकर लगाओ, मगर माइक का प्रोग्राम एक अलग प्रोग्राम है जो आवाज़ की वैल्यू रखता है, ठीक है। तो माइक के प्रोग्राम में आवाज़ की वैल्यू होती है और डीजे प्रोग्राम में बेस की वैल्यू होती है। तो ये दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं और अलग-अलग आपको चलाना पड़ेगा। जब कहीं माइक का प्रोग्राम करते हो तो वहाँ पे अलग ले जाओ सिस्टम अपना, जो आवाज़ दे, हमें बेस की उसकी ज़रूरत नहीं है। आप मेला भागवत करते हो और उसमें आपको रिकॉर्डिंग भी चलती है, मैंने की है, मुझे पता है, तो रिकॉर्डिंग चलती है, तो उसमें आप एक काम कर सकते हो, आप अलग से बेस ले जाओ और पीछे रख दो, ठीक है, जो कलाकार है उसके पीछे रख दो बेस, और जब रिकॉर्डिंग चलती है तब बेस चलाओ आप, और जब रिकॉर्डिंग नहीं चलती है तो उसे बंद कर दो। और आपको माइक प्रोग्राम में आपको आवाज़ वाले ही स्पीकर ले जाने हैं, जो कम वाट के हैं वो आवाज़ ज़्यादा देते हैं, और जो ज़्यादा वाट के स्पीकर हैं वो बेस भी देंगे साथ में, तो उनकी आवाज़ इतनी नहीं निकलेगी। जो कम वाट का स्पीकर आवाज़ निकाल देगा वो ज़्यादा वाट का स्पीकर आवाज़ नहीं निकाल सकता। आप मेरी बात का यकीन नहीं है तो आप अपनी शॉप में चेक कर लो, जो स्पीकर की अगर मैग्नेट बड़ी है और अब ज़्यादा वाट का स्पीकर है वो आपको कम वाट का स्पीकर के इतने आवाज़ नहीं देगा, और आप एक बार चेक कर लो, आपको पता लग जाएगा। तो ये कम वाट के स्पीकर है, मैं ज़्यादातर यही चलाता हूँ रामायण भागवत प्रोग्राम में, क्योंकि इनके कम वाट के स्पीकर है, इनमें आवाज़ बहुत कड़क है और ज़्यादा है आवाज़। और ध्यान रखना, आपको मैं एक वीडियो और बनाऊंगा स्पीकर रिपेयर वाली, उसमें आपको बताऊंगा कि कौन से कॉइल की आवाज़ महीन होती है और कौन सी कॉइल की आवाज़ मोटी होती है। तो अगला वीडियो आएगा आपके पास और देखना आप, वो ऊपर देख सकते हो आप रखे हैं अभी स्पीकर, मैं इन्हें बनाऊंगा तो आपको एक चीज़ वीडियो में और बताऊंगा कि कौन से स्पीकर की आवाज़ ज़्यादा महीन होती है, कौन से स्पीकर की आवाज़ मोटी हो जाती है। तो ये सब कॉइल के ऊपर होता है, आप कॉइल जैसी डालोगे वैसी आवाज़ आपकी होगी। तो कॉइल में मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, कॉइल में एक डिफरेंस आ रहा है, वो मैं वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करना है मुझे। तो सेटिंग दिखा देता हूँ आपको मैं अपने सेटअप की, जो अभी मैंने ये सेटिंग की है और सीटी नहीं मार रहा है। जो नए ऑपरेटर हैं उन्हें मैं एक चीज़ और बताऊँगा, जितनी वॉल्यूम है ये, ठीक है, इन्हें हाफ हाफ खोलना है। अभी ये हाफ हाफ खुली है, जीरो पर है, ये जीरो देख रहे हो आप, इसे जीरो पे है, ठीक है। तो जितनी है हाफ हाफ खोल दो आप, और इसकी सेटिंग की देख सकते हो, मिक्सर की सेटिंग आप, तो ये मिक्सर की सेटिंग है और ये माइक है, मैं बोल के दिखा देता हूँ आपको।
हले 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 चेक हले हले।
तो आपने देखा, तो ये सेटिंग है मिक्सर की और एम्पलीफायर की। तो जब एम्पलीफायर, जब भी आप प्रोग्राम करो तो आवाज़ के स्पीकर ले जाओ। अगर बेस वाले स्पीकर ले जाओगे, ज़्यादा वाट के स्पीकर ले जाओगे तो आप फेल हो जाओगे। इसलिए कम वाट का स्पीकर ले जाओ, क्योंकि प्रोग्राम में आवाज़ चाहिए आपको। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलता हूँ अगली वीडियो में।